फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे English romantic poet PB Shelley की एक छोटी सी पोएम के बारे में जिसका नाम है A Lament. फ्रेंड्स, लेमेंट का मतलब होता है दुख मनाना या grief जिसे हम कहते हैं, उसे एक्सप्रेस करना। तो इस पोएम में पोएट जो है वो अपने मन में जो grief है, जो दुख है, उसे एक्सप्रेस कर रहे हैं। ये पोएम टेन लाइंस की है और दो फाइव लाइन स्टैंजाज में बांटी गई है। साथ ही इस पोएम की राइम स्कीम है A A B A B. Friends, ये जो पोएम है ये एक लिरिक पोएम है और इस पोएम में पोएट हमें यही बताते हैं कि किस तरह टाइम चेंज हो चुका है, सिचुएशन इस दुनिया की चेंज हो चुकी है, लेकिन अब इन चेंजेस से क्या हुआ है कि जो हमारी लाइफ में पहले खुशियाँ थी, जो हैप्पीनेस थी, वो अब हमसे दूर हो चुकी है और उनकी जगह बस पेन है, सॉरो है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि ये पोएम बहुत ही ज़्यादा पेसिमिस्टिक है, एक निराशावादी पोएम है ये, और इस पोएम में इसी तरह की बातों को भी एक्सप्रेस किया गया है। फ्रेंड्स, PB Shelley एक इंग्लिश रोमांटिक पोएट थे। उनका जन्म हुआ था फोर्थ अगस्त 1792 में और उनकी डेथ हुई थी 8 जुलाई 1822 में। साथ ही उनकी पोएम्स में या उनकी वर्क्स में ज़्यादातर जो आइडियाज़ रहते थे, थीम्स रहते थे, वो नॉन वायलेंस और वेजिटेरियनिज्म के हुआ करते थे। उनकी फेमस वर्क्स में Ozymandias, Ode to the West Wind, to a Skylark, इस तरह के वर्क शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को समझने की कोशिश करते हैं। O world, O life, O time, यानी पोएट यहाँ पर इन तीनों को एड्रेस कर रहे हैं। किनको? तो पहले दुनिया को, दूसरी इस ज़िंदगी को और तीसरा समय को। इन तीनों को पोएट एड्रेस कर रहे हैं। On whose last steps I climb, जिनके पिछले कदमों पर मैं चलता हूँ। इसे इस तरह से समझिए कि अगर कोई आपका एक मेंटर है जो आपके आगे चलता है, आपके आगे की रास्ता आपको बताता है, तो आप उसी के पैरों के कदम पर चलते हैं। तो यहाँ पर ये तीनों ही क्या है, मेरे मेंटर की तरह हैं। ये दुनिया, ये ज़िंदगी और ये समय, और मैं इन्हीं के बताए कदमों पर चलता हूँ। Trembling at that where I had stood before, और ये बात सोचकर मैं कांप रहा हूँ कि कहाँ मैं पहले खड़ा था, कितनी चेंजेस आ चुकी हैं, मैं कहाँ था और कहाँ पहुँच चुका हूँ। When will return the glory of your prime, और जो तुम्हारी ग्लोरी थी, जो शुरुआत में तुम्हारी चमक थी, जो तुम्हारी पॉपुलैरिटी थी, तुम्हारे अंदर जो फेथ था, वो कब लौटेगा? इस दुनिया से खुशियाँ चली गई है, ज़िंदगी से खुशियाँ चली गई है, समय की जो ग्लोरीनेस है वो सब कुछ छिन गई है और पोएट को इंतज़ार है कि आखिर ये सब कब लौट के आएंगी। अभी की ये जो दुनिया है, ये जो ज़िंदगी है, ये तो उतनी खूबसूरत, उतनी खुशियों से भरी नहीं है। No more, oh no never more, यानी पोएट खुद ही अपने क्वेश्चन को यहाँ पर आंसर कर रहे हैं कि ऐसा कभी नहीं होगा। ये जो ग्लोरीनेस इस लाइफ की, इस वर्ल्ड की जा चुकी है, वो अब कभी लौट कर नहीं आएगी। Out of the day and night a joy has taken flight, यानी इस दिन और रात में जो खुशियाँ कभी हुआ करती थी, एक जॉय हुआ करती थी, उसने क्या की है, एक उड़ान भर ली है और वो यहाँ से दूर चली गई है। यानी पहले जो समय के साथ हर दिन हर रात जो खुशियाँ रहती थी वो भी यहाँ से जा चुकी हैं। अब यहाँ कोई खुशी नहीं है, सिर्फ दर्द है, परेशानी है और दुख है। Fresh spring and summer and winter hoar. अब यहाँ पर इन तीन सीजन्स को बताया गया है। आपको पता ही है टाइम के साथ सीजन्स भी चेंज होते हैं, तो इन तीनों सीजन्स को यहाँ पर पोएट कह रहे हैं कि स्प्रिंग का मौसम जो बहुत फ्रेश था, फूल खिलते थे, उसके बाद समर आता था जो मुझे बहुत पसंद था, और फिर विंटर का मौसम जब बर्फ़ गिरती थी। ये तीनों ही move my faint heart with grief but with delight, यानी ये तीनों ही मौसम जो हैं ये मेरे इस दिल को क्या करते हैं, दर्द से, पेन से भर देते हैं। एक समय था जब इन सभी सीजन्स के चेंज से मुझे खुशियाँ मिलती थी, नए सीज़न का मुझे इंतज़ार होता था, ये सोच कर मैं खुश होता था। लेकिन अब ये जो सीजन्स बदल रहे हैं, जो चेंजेस आ रही हैं, इन्होंने मेरे दिल को, मेरे हार्ट को क्या किया है, पेन से भर दिया है। No more oh never more, यानी अब ये जो डिलाइट थी वो क्या है, वो नहीं है, वो कभी लौट कर नहीं आएगी। यानी एक तरह से कह सकते हैं कि अब यहाँ पर लाइफ, इस अर्थ पर लाइफ डिग्रेड होती चली जाएगी। जो खुशियाँ मुझे एक समय में दिखती थी वो खुशियाँ अब कभी लौट कर नहीं आएंगी और अब ये जो धरती है ये जीने लायक नहीं रही है। तो एक तरह से पोएट बहुत ज़्यादा परेशान है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। छोटी सी पोएम है, सिंपल वर्ड्स का यूज़ किया गया है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा निराशावादी है, बहुत ज़्यादा पेसिमिस्टिक पोएम है। पोएट ने मान लिया है कि लाइफ में अब कभी खुशियाँ लौट कर नहीं आएंगी, सिर्फ परेशानियाँ आएंगी और दिन ब दिन ये परेशानियाँ जो हैं वो बढ़ती चली जाएंगी। तो फ्रेंड्स ये थी PB Shelley की पोएम A Lament. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।